Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं, मैं गांधी मेडिकल कॉलेज यानी कि जीएमसी भोपाल के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गया हूं। ऑफिशियल वेबसाइट ऊपर देख सकते हैं जीएमसी भोपाल डॉट नेट है। तो फ्रेंड्स, जीएमसी भोपाल की तरफ से एक और अपडेट यहां पर आ चुकी है नर्सिंग स्टाफ के लिए। यहां पर बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट यहां पर जारी कर दी गई है। तो चलते हैं डायरेक्टली अपडेट की तरफ। तो यहाँ से आपको इसके नोटिस सेक्शन में आ जाना है। यहाँ पे नोटिस सेक्शन में जैसे ही आप आएंगे, यहाँ पर सबसे ऊपर आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे स्क्रॉल स्क्रॉल डाउन चल रहा है, जैसे स्क्रॉल हो जाएगी आपको हम यहाँ पे नोटिफिकेशन अभी दिखाते हैं। तो यहाँ पे जो नोटिफिकेशन यहाँ पे देख सकते हैं, कार्यालयीन आदेश नवीन नियुक्ति के संबंध में दिया गया, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर नोटिस एंड सर्कुलर का ये सेक्शन ओपन हो जाएगा और कार्यालयीन आदेश नवीन नियुक्ति के संबंध में यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से इस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो नवीन नियुक्ति आदेश यहाँ पे जारी कर दिया, पोस्टिंग आर्डर यहाँ पर आ चुका है। तो ये क्या पोस्ट है, कितने लोगों को पोस्टिंग दी जा रही है, कहाँ पोस्टिंग दी जा रही है, इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है। कार्यालयीन आदेश यानी कि ऑफिस ऑर्डर जारी कर दिया गया है जीएमसी भोपाल की तरफ से। तो इसमें बोला जा रहा है कि जो जीएमसी भोपाल है इसके अंतर्गत जो संचालित, इसके अधीन जो अंतर्गत संचालित जो हैं संबद्ध संयुक्त संचालक एवं अधीक्षक हमीदिया चिकित्सालय भोपाल की स्थापना में पदस्थ स्वशासी स्टाफ नर्सों को संबंधित चिकित्सा महाविद्यालयों से प्राप्त अनापत्ति प्रमाण के आधार पर मध्य प्रदेश चिकित्सा शिक्षा विभाग मंत्रालय के आदेश क्रमांक संख्या इतने के अंतर्गत इनको स्टाफ नर्सों के पद पर सशर्त नवीन नियुक्ति प्रदान की जाती है। तो यहाँ पर जो एनओसी के थ्रू यानी कि जो म्यूचुअल ट्रांसफ़र करा रहे थे कैंडिडेट, उनको यहाँ पर जो संबंधित जहाँ से थे वो उनको वहाँ से एनओसी मिलने के पश्चात जो जीएमसी भोपाल से संबद्ध संयुक्त संचालक एवं अधीक्षक हमीदिया चिकित्सालय भोपाल में पोस्टिंग इनको स्टाफ नर्स के पद पे दी जा रही है। तो इसकी लिस्ट यहाँ पे आपको दे दी गई है। कितने कैंडिडेट्स यहाँ पे लिस्ट में शामिल आप सभी लोग देख सकते हैं। टोटल पाँच कैंडिडेट्स की लिस्ट यहाँ पे जारी कर दी गई है। यहाँ पे कर्मचारी जाने वाला का नाम, तो ये यहाँ से अब जो है जाएंगे इस मेडिकल कॉलेज में, चिकित्सा महाविद्यालय शहडोल, चिकित्सा महाविद्यालय इंदौर, दतिया, रीवा और शिवपुरी, और वहाँ से जो कैंडिडेट्स आ रहे हैं उनका नाम यहाँ पर इस लिस्ट में यहाँ पे दिया गया है। अब ये कैंडिडेट्स जो है जाकर यहाँ पर गांधी चिकित्सा महाविद्यालय भोपाल में ज्वाइन करने वाले हैं। तो ये आपसी यानी कि सहमति के आधार पर ये करा रहे हैं और ये म्यूचुअल ट्रांसफ़र्स यहाँ पर हो रहे हैं। तो ऐसे में ये सभी कैंडिडेट्स एक दूसरे के स्थान पर ज्वाइन करने वाले हैं। तो अगर ये जो है यहाँ पे म्यूचुअल ट्रांसफ़र कैसे होगा, इसके संबंध में जानकारी यहाँ पे दे दी गई है। आपको अगर कोई डाउट है तो पारस्परिक नियुक्ति के आवेदन समान पद के लिए भी होना ज़रूरी है और ऐसे आवेदन पत्रों पर संबंधित दोनों आवेदकों के हस्ताक्षर भी होने ज़रूरी है, तभी यहाँ पर आपका म्यूचुअल ट्रांसफ़र हो सकेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके संबंधित सारे नियम दे दिए गए हैं, इसको आप देख लें। उसके बाद फाइनली यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सबसे मेन पॉइंट यहाँ पे दिया गया है, चयनित प्रत्याशी को आदेश जारी होने के दिनांक से अधिकतम पंद्रह दिवस में अनिवार्यतः कार्यभार ग्रहण करना होगा, अन्यथा नियुक्त आदेश स्वतः समाप्त माना जाएगा। तो पंद्रह दिन का समय इन सभी कैंडिडेट्स को दिया गया है। पंद्रह दिन में अगर आप ज्वाइन नहीं कर लेते हैं गांधी चिकित्सा महाविद्यालय भोपाल में, तो आपका नियुक्ति आदेश स्वतः निरस्त हो जाएगा और आपको पुनः अपने जो पुराने स्थान पर जहाँ पे आप कार्यरत थे वहीं पर जाकर पुनः ज्वाइनिंग करनी होगी। तो जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पे नाम इस लिस्ट में दिया गया है वो पंद्रह दिन के अंदर अंदर ज्वाइन जरूर कर लें। अगर पंद्रह दिन में ज्वाइन नहीं करते हैं तो आपका नियुक्त आदेश निरस्त कर दिया जाएगा। और उपरोक्त अनापत्ति प्रमाण पत्र पर दोनों आवेदकों द्वारा अपने नवीन कार्यस्थल पर चयनोपरांत कार्यभार ग्रहण करने की जो स्थिति होगी वह पूर्ण प्रभावी होगी, मान्य होगी। दोनों आवेदकों में से किसी भी अगर एक कोई आवेदक एक स्थान पर नहीं ज्वाइन कर रहा है जहां नवीन पदस्थापना स्थल है उसका, अगर वहां पर नहीं ज्वाइन कर रहा है तो आपका जो यहाँ उक्त अनापत्र जो अनापत्र प्रमाण पत्र यानी एनओसी जो होगी वह निरस्त हो जाएगी स्वतः, उसमें फिर आप चेंज नहीं कर सकते हैं, उसमें आप कोई बदलाव नहीं करा सकते हैं। तो ऐसे में जो आवेदक है, आवेदकों को मूल नियुक्त स्थल पर पुनः कार्यभार ग्रहण करना होगा अगर कोई एक जो है अपने स्थान पर ज्वाइन नहीं करता है जो नई पदस्थापना स्थल है। तो ये इन सब चीज़ों को ध्यान रखते हुए यहाँ पर जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ लिस्ट में शामिल है, पाँचों कैंडिडेट्स, ये पंद्रह दिन के अंदर अंदर अपने नवीन पदस्थापना स्थल पर ज्वाइन कर लें। ये कैंडिडेट्स जो दिए गए, ये पाँच कैंडिडेट्स का नाम जो दिया गया है, इनको यहाँ पे पंद्रह दिन का समय दिया गया है, ये जाकर यहाँ पर ज्वाइन कर लें और ये कैंडिडेट्स यहाँ पर जाकर ज्वाइन करेंगे इनके स्थान पर। तो ये सभी कैंडिडेट्स पंद्रह दिन के अंदर ज्वाइन ज़रूर कर लें। पंद्रह दिन का समय आप लोगों के पास यहाँ पर मिल गया है आप लोगों को, तो पंद्रह दिन में ज्वाइनिंग कर लें। तो फ्रेंड्स पूरी अपडेट को मैंने इस वीडियो में कवर कर दिया। I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।